दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जेनल इंट्री से जेनल इंट्री को देखकर लेजर कैसे हम लोग बनाते हैं बहुत ही आसान ट्रीक है इसमें आपको एक्ष्ट्रा कोई भी दिमाग लगानी की जरूत नहीं है मैं जैसे बताऊंगा बिल्कुल आपको वैसे ही फॉलो करना है आप सीख जाओगे जैसे मैंने जनल इंट्री आपको बताया था और जनल इंट्री की अगर आप वीडियो देखेंगे definitely आप उस एक वीडियो देखकर आप कैसी भी जनरल इंट्री हो आराम से मतलब कि उसकी इंट्री करोगे बस इसी तरह मैं जो बता रहा हूँ जनरल इंट्री यही जनरल इंट्री से फिर लेजर जो बनाने की जो मैं बात कर रहा हूँ बस यही जनरल इंट्री देखकर आप लेजर बनाओगे वही बहुत ही अच्छे तरीके से दोस्ते इस्टार्ट करते हैं और आज का जो मैंने जनरल इंट्री लिया हुआ है ये हनी फैन मुखरजी बुक से लिया हुआ है तो सबसे पहले है कि स्टार्टेड बिजनस विद कैस रुपीज 6,000 यानि कि 6,000 रुपया से मिस्टर अलफा ने बिजनस से स्टार्ट किया तो इसकी इंट्री मैं पहले भी बता चुका हूँ वीडियो में अगर आप वीडियो नहीं देखें तो कोई बात नहीं मैं इस विडियो में फिर आपको बता रहा हूँ कि कोई अगर कैस से बिजनस स्टार्ट कर रहा है तो कैसी आ रहा है और क्या जा रहा है क्या जा रहा है है कैसेकाँट Debit to Capital करेंगे ठीक है तो इसकी इंट्री होगी Cash to Capital दोस्तो लेजर बनाने से पहले मैं आपको ट्रांजेक्शन बताऊंगा और ट्रांजेक्शन की जो भी जनरल इंट्री है वो मैं आपको बताऊंगा तो सेकेंड नमबर पे आप देखिए यानि कि डेट इसमें दिया हुआ है चार जनवरी 1997 को बाउट गूट्स फोर रिसेल 500 यानि कि गूट्स पर्चेस क्या गया है रिसेल यानि कि सेल करने के लिए 500 रुपीज का है तो इसकी इंट्री मैंने पहले भी बताया था लेकिन मैं फिर आज आपको बता रहा हूँ कि purchase की जब entry करते है तो मेरे पास क्या आ रहा है और क्या जा रहा है यानि कि मेरे पास goods आ रहा है और cash जा रहा है अगर हम cash से purchase करते हैं तो cash जाता है मेरे से तो मेरे पास क्या रहा है goods आ रहा है तो purchase account debit to 500 अगर goods का नाम रहता है तो goods का नाम हम लोग लिखते हैं अगर नहीं रहता तो हम लोग purchase account debit to cash या bank जो भी है उससे हम लोग करेंगे फिर साथ जनवरी को जो transaction है about stationary rupees 50 यानि कि 50 rupees का जो stationary है वो purchase किया गया है तो मैंने आपको बताया था फिर भी मैं आपको बता रहा हूं कि stationary to cash करेंगे क्योंकि stationary मेरे पास आ रहा है और cash जा रहा है मैं बिना कोई नियम बिना कोई rules and regulation के मैं आपको general entry बता रहा हूं इसमें ना मैं ये बताने वाला हूं कि क्या मेरे पास बढ़ रहा है क्या घट रहा है क्या increase कर रहा है क्या decrease कर रहा है क्या golden rule है मैं कुछ नहीं बताऊंगा मैं simple आपको ऐसा trick बता रहा हूँ जिसमें कि आप आसानी से general entry कर सकते हैं जैसे कि about this stationary की बात मैं कर रहा हूँ तो this stationary मेरे पास आ रहा है और this stationary मैंने cash से खरीदा है यानि कि goods purchase किया गया है resell करने के लिए 750 रुपीज का तो इसकी entry मैंने बताया था आपको कि about goods यानि कि purchase account debit to cash account करेंगे और 750 जो है debit और 750 credit करेंगे 12 जनवरी को paid wages रुपीज 100 यानि कि wages का payment हुआ है 100 रुपया का तो इस transaction का जो entry हम लो करेंगे wages account debit to cash account तो मेरे से क्या जा रहा है cash जा रहा है और किसका जा रहा है cash wages का जा रहा है wages का पैसा मैंने दिया इसलिए wages account debit to cash account करेंगे तो 100 रुपय debit में लिखेंगे और 100 रुपय क्रेडिट में लिखेंगे फिर 15 जनवरी को दिया हुआ है कि sold goods for cash रुपीज 350 यानी कि sell किया गया है cash यानी कि sale किया के गया है कितने का 350 रुपया रुपय है तो इसमें आप देखे कि आपके पास क्या आ रहा है आप किसी चीज को बेच घोगे तो आपके पास क्या है jini या तो अगर check पुए कोई करेगा आपको तो आपके पास bank आएगा और cash से कोई payment करेगा तो आप cash लिखेंगे यानि कि cash account debit करेंगे और आप क्या बेच रहे हो कोई समान बेच रहे हो तो to sales account लिखेंगे यानि 350 debit होगा और 350 credit होगा फिर 16 जनवरी को transaction क्या हुआ है यानि कि electricity का हमने payment किया है 70 रुपया का तो मेरे से क्या जा रहा है और किसका जा रहा है और किसका जा रहा है और तो 350 रुपया जो cash sell है तो cash account debit to sales account करेंगे यानि cash मेरे पास आ रहा है और मैंने बेचा है सामान तो उसका आ रहा है तो cash account debit to sales account करेंगे 350 फिर 20 जनवरी को जो transaction है about stationary रुपीज 80 यानि कि हमने stationary purchase किया है 80 रुपीज का तो इसकी entry क्या करेंगे stationary आ रहा है मेरे पास तो stationary debit करेंगे और क्या जा रहा है cash जा रहा तो stationary account debit to cash account करेंगे 80 रुपीज क्रेडिट में करेंगे फिर 21 जनवरी को transaction है paid wages रुपीज 100 यानि कि wages का payment हुआ है 100 रुपया तो wages मैंने दिया है वो cash में दिया है तो wages account debit to cash account करेंगे 100 रुपया debit करेंगे 100 रुपया credit करेंगे फिर 23 जनवरी को transaction हुआ है bought goods for resell 200 यानि कि goods का purchase किया गया है और resell करने के लिए 200 रुपीज का इसकी इंट्री जो हम लोग करेंगे purchase account debit to cash account और कितने का purchase हम ने किया है 200 रुपीज का purchase किया है तो 200 जो है debit करेंगे और 200 रुपीज credit करेंगे फिर 24 जनवरी का जो transaction हुआ है sold goods for cash रुपीज 600 यानि कि cash से sell किया गया है goods बेचा गया है 600 रुपया का तो इसकी entry क्या होगी cash मेरे पास आया और किसका आया sales का तो cash account debit to sales account करेंगे 600 debit लिखेंगे और 600 credit लिखेंगे फिर यहां पर लिखा हुआ है paid postage रुपीज 80 यानि कि postage का payment हुआ है तो payment हुआ है तो मेरे से क्या गया है cash गया है किसका गया पोस्टेज का गया है postage रुपाउन डेविट करेंगे थीस रुपया करेंगे फिर 26 जनवरी को जो transaction है paid for advertisement रुपीज 30 यानि कि advertisement का payment हुआ है तो advertisement क्या होता है expense होता है sold goods for cash रूपी 700, यानि कि cash sale हुआ है, यानि कि हमने बेचा है cash पे, तो cash मेरे पास आ रहा है, तो cash account debit to sell से count करेंगे, 700 debit करेंगे, और 700 credit करेंगे, फिर 31st जनवरी को wages का payment वा है, paid wages रूपी 150, तो इसकी इंट्रियम क्या करेंगे, wages account debit to cash account, cash मेरे से जा रहा है, और किसका जा रहा है, wages का जा रहा है, तो wages account debit to cash करेंगे, 150 debit करेंगे, और 150 credit करेंगे, अब हम लोग Mr.Alpha के account में laser बनाएंगे, यानि कि सबसे पहले, हम लोग cash account का laser बनाएंगे, तो cash account का laser बनानी के लिए, सबसे पहले आपको देखना पड़ेगा, जनरल इंट्रीज, तो फर्स नमर में जो जनरल इंट्रीज, हम लोग किये वहते हैं, cash account debit to capital account, यानि कि business उसने start किया था, cash account debit to capital account, और कितने का amount का उसने किया था, 6000 रुपया से, तो 6000 रुपया आप ये देखिए, कि cash account debit हो रहा है, और capital account credit हो रहा है, तो capital account credit हो रहा है, अब cash account का हम लोग लेजर बना रहे हैं, तो capital अगर credit है, तो capital को हम लोग कहा डालेंगे, debit में डाल देंगे, to capital account करेंगे यहाँ पर, 6000 रुपीज, फिर second entry देखिए, bought goods for resale 500, तो purchase goods हो रहा है न, तो purchase account debit to cash account हम लोग किये वहत है, तो cash का जब laser बना रहे हैं, और purchase debit में हैं, तो इसको आप credit में कर दीजे जनरल में, तो buy purchase account करेंगे 500 रुपीज, फिर आप ये देखिए, bought stationary, stationary हमने purchase किया, तो stationary to cash किये वहत है, जब cash का laser मना रहे हैं, तो stationary अगर debit है, तो उसको create कर दीजे, by stationary account लिखेंगे 50 रुपीज, फिर ये देखिए, bought goods for resale, यानि कि फिर purchase की entry हमने किया हुआ है, तो purchase को फिर आप create में entry कर दीजे, 750 रुपीज का, फिर paid wages लिखा हुआ है, यानि कि wages account debit to cash account, तो cash wages जो है debit है, उसको create कर दीजे, by wages कर दीजे, यानि कि create में entry करेंगे wages का, उसी तरह फिर देखिए, sold goods for cash, यानि कि cash से sell क्या हुआ है, तो cash debit है और sales credit है, तो भाई जब हम cash का laser बना रहे हैं, तो sales को देखिए, sales credit है, तो sales को debit कर दीजे, फिर ये देखिए, sold goods for cash, तो फिर वही चीज करेंगे, two sales account करेंगे, जितना amount है, उतना amount उसमें लिखेंगे, फिर देखिए, सतरवतारी का transaction, जो है electricity bill का expense का payment हुआ है, तो electricity bill expenses to cash है, तो cash credit है, और ये debit है, तो just opposite आप entry कर दीजे, electricity bill को credit कर दीजे, और जितना amount है, उतना amount लिखिए है, फिर ये देखिए, 19 जनवरी को transaction हुआ है, sold goods for cash, रूपिस 350, यानि कि cash sale हुआ है, तो cash account debit to sales account, अब ये देखिए, cash का ledger जब हम बना रहे हैं, तो sales account का है, credit लिखा हुआ है, credit में है, तो इसको हम लोग debit side में लिखेंगे, to sales account, कितने का है, 350 तो 350 लिखेंगे, फिर बाउट stationary, 80 रूपिस का है, यानि कि purchase account debit to cash account, और purchase में क्या क्या है, तो stationery को आप credit में कर दीजे, क्योंकि debit है, तो बाउट करना होगा, तो by stationery लिखेंगे, 80 रूपिस, फिर paid wages है, wages account debit to cash account, फिर wages कहा है, debit है, और cash account लोग लेजर बना रहे हैं, तो by debit उसको credit कीजिए, by wages account करेंगे 100, फिर देखें 23 जनवर इक है, about goes for resell, यानि कि purchase के entry हुई है, purchase account debit to cash account, तो purchase debit है, तो purchase को फिर create कीजिए, by purchase account लिखेंगे, और कितने amount में है, 200 तो 200 लिखेंगे, फिर देखे, sold goods for cash, यानि कि cash से sell हुआ है, तो sell अगर create है, तो फिर debit कर दीजिए, to sales account लिखेंगे, और कितने का है, 600 तो 600 रूपिस लिखेंगे, फिर लिखा हुआ है, 25 तारीका जो transaction है, paid wages, rupees 80, paid, sorry, paid postage, rupees 80, तो postage का payment हुआ है, तो postage account debit to cash account होगा, तो postage अगर debit है, तो फिर postage को credit कर दीजिए, 80 rupees by postage account हो जाएगा, फिर paid for advertisement, advertisement account debit to cash account, advertisement debit है, और cash credit है, तो advertisement जो है, आपका credit side में जाएगा, buy advertisement करेंगे, 30 rupees, फिर देखे, sold goods for cash लिखा हुआ है, तो cash account debit to sales account होगा, तो sales credit है, तो sales को debit करना होगा हमको, तो cash, मतलब two sales करेंगे, कितने का है, तो 700 का करेंगे, फिर 31 जनुरी के जो transaction है, paid wages, यानि कि wages account debit to cash account, तो wages कहा है, debit है, और cash का ledger जब हम बना रहे हैं, तो debit है, तो just opposite entry हम लोग करेंगे, credit में, तो wages rupees कितना हो जाएगा, 150 rupees हम लोग डाल देंगे, by wages account, तो इतना करने के बाद, जो transaction हम लोग पूरा, मतलब general interest है, जो ledger हम लोग बनाएंगे, तो ledger का पूरा हम लोग balancing करेंगे फिर, तो last में जो amount आएगा, यानि कि debit में आप देख लिजे और credit में देख लिजे, अगर debit में amount ज़्यादा है, और credit में कम है, तो ज़्यादा वाला amount, debit का amount ही, credit में हम लोग लिखेंगे, और उसके बाद जो balance आएगा, उसको हम लिखेंगे by balance CD, यानि कि carried down, 6,190 रूपीज जो है, वो next year के लिए हम लोग उसको carried down कर देंगे, तो दोस्तों इस तरह से आप journal interest लेजर बना सकते हैं, और बहुत ही आसानी तरीके से बना सकते हैं, जैसा मैंने बताया है, बिल्कुल वैसा ही आप बनाएंगे, तो कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होगी, और इसमें ना मैंने कोई rule यूज किया है, ना कोई golden rule मैंने यूज किया है, ना कोई modern rule मैंने यूज किया है, बस जो ट्रिक मैं बता रहा हूँ, बिल्कुल वैसे ही आप करते जाएंगे तो आप आराम से जर्नल इंट्री भी कर लेंगे और लेजर भी बहुत आसानी से बना लेंगे दोस्तों मैं निक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि लेजर से कैसे ट्रायल बालेंस मनाया जाता है तो प्लिज इस वीडियो को पूरा कंप्लेट देखे और हो सके तो अपने दोस्तों के साथ सेर जरूर कीजिए और वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए